तो दिवाली पर अगर आपने भी बहुत ही हैवी खाना खा लिया है या फिर बहुत सारी मिठाइयाँ खा ली हैं और अब आपका मन कुछ हेल्दी, टेस्टी और हल्का फुल्का सा खाने का हो रहा है तो ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करिएगा। बहुत ही अमेजिंग रेसिपी है दोस्तों और बनाना भी एकदम आसान है। हेल्दी तो ये होता ही है, साथ ही साथ टेस्टी भी बहुत ही ज़्यादा लगता है ये खाने में। आप इसे बना करके छोटे बच्चों से लेके बड़ों तक सभी को खिला सकते हैं। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। तो चलिए देख लेते हैं कि इसे कैसे बनाते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कटोरी भर के चावल लिए हैं, जो कि थोड़े से जो टुकड़े वाले आते हैं उसे ही लिया है, टूटे वाले चावल। और आधी कटोरी के लगभग यहाँ पर धुली हुई मूंग की दाल ले ली है। आप चाहे तो यहाँ पर दोनों ही चीज़ों को बराबर भी ले सकते हैं। अगर ग्लास से देखें तो डेढ़ ग्लास के लगभग मैंने चावल लिया है और एक गिलास के लगभग दाल ले लिया है। तो दोनों ही चीज़ों को अब अच्छे से यहाँ पर धो लेंगे और धोने के बाद पंद्रह मिनट के लिए ऐसे ही पानी में छोड़ देंगे। इससे क्या होगा कि जो दाल है वो थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाएगी और अच्छे से फूल भी जाएगी। फ़िलहाल मैंने पहले से ही इसे भीगने के लिए रख दिया था। तो अब हम क्या करेंगे कि एक बड़ा बर्तन ले लेंगे। तो यहाँ पर मैंने बड़ी सी तपेली ली है, एक बड़ा बर्तन ही आपको यहाँ पर लेना है खिचड़ी बनाने के लिए। इसके अंदर दो बड़े चम्मच सरसों का तेल डालेंगे। सरसों के तेल में ही बनाइएगा, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है इसका। साथ में कुछ खड़े मसाले डालने हैं, जैसे कि काली मिर्च, लौंग, तेज पत्ता और एक दालचीनी का टुकड़ा, एक बड़ी इलायची यहाँ पर मैंने डाल दी है। एक छोटी चम्मच ज़ीरा डाल देंगे, इसे चटकने देंगे और उसके बाद यहाँ पर दो मीडियम साइज़ का मैंने प्याज ले लिया है, इसे भी बारीक काट करके इसमें डाल देंगे और प्याज को यहाँ पर फिफ्टी परसेंट तक हमें भून लेना है। तो थोड़ा सा पकने के बाद हमने यहाँ पर कुछ सब्जियाँ ली हुई है, तो जैसे कि दो आलू, एक गोभी, एक दो गाजर ले लेंगे और कुछ बीन्स मैंने लिए हैं, इसे डाल देंगे। अगर आपके पास हरी मटर है तो उसे भी आप यूज़ कर सकते हैं। फ़िलहाल मुझे आज जो है हरी मटर नहीं मिली थी तो मैंने यहाँ पर बीन्स यूज करी हुई है। बीन्स भी डालेंगे तो भी ये तहरी बहुत ही अच्छी बनेगी। अब सब्जियों के साथ में ही मैंने कुटी हुई अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट यहाँ पर डाला हुआ है। इसे हमने तेल में पहले नहीं डाला है, सब्जियों के साथ में ही डाला है। इससे ये भून भी जाएगा और इसका जो फ्लेवर है वो बरकरार भी बना रहेगा। अब दो मिनट के लिए इसे हमें सब्जियों को तेल में ही यहाँ पर भून लेना है। कलर के लिए यहाँ पर मैंने हल्दी पाउडर डाला हुआ है, फिलहाल आधी छोटी चम्मच के करीब ही अभी डाला है। अगर आगे कम लगेगा तो हम आगे और भी इसमें डालेंगे। अब दो मिनट के लिए हमें सब्जियों को थोड़ा सा भून लेना है और उसके बाद जो हमने यहाँ पर दाल और चावल को भिगो करके रखा था उसे भी डाल देंगे पानी से निकाल करके। इस तरह से जब एक बार आप तहरी बनाएंगे ना दोस्तों तो आप इसे खाते रह जाएंगे। ये इतनी ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है कि जो आप भंडारे में जो खिचड़ी वगैरह मिलती है उसे अगर खाए होंगे तो ये आपको एकदम वैसे ही खाने में लगेगी। फ़िलहाल इसे बनाना इतना आसान है कि आप इसे रोज़ बना करके खा सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है दोस्तों। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने दाल और चावल दोनों ही चीज़ों को सब्जियों के साथ में डाल दिया है। अब जितना हमने दाल चावल सब्जियाँ वगैरह डाली है उसका डबल हम यहाँ पर पानी डाल देंगे। तो फ़िलहाल अभी और पानी यहाँ पर यूज़ होगा क्योंकि ये जो खिचड़ी है यानी कि जो तहरी है वो पकने के बाद बहुत ही जल्दी सूखने लगती है। तो हमें यहाँ पर गीली तहरी बनानी है। तो अब इसे हमें क्या करना है कि एक बार हम इसमें पानी डाल करके मिक्स कर देंगे और इसके अंदर हम डालेंगे नमक। तो यहाँ पर मैंने तीन चम्मच के आसपास नमक डाली है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में आज हम यहाँ पर खिचड़ी को बना रहे हैं। तो नमक आप अपने हिसाब से स्वाद अनुसार यहाँ पर डाल सकते हैं और साथ ही साथ इसे अब हम मिक्स कर देंगे और ढक करके पहले हम इसे पकने देंगे। तो लगभग पाँच मिनट के लिए या फिर तीन से चार मिनट के लिए आपको इसे ढक करके छोड़ देना है और जब इसमें इस तरह से उबाल आना स्टार्ट हो जाएगा तो एक बार आपको खोल करके इसे बीच-बीच में चलाते रहना है। बीच-बीच में ज़रूर चलाते रहिएगा, नहीं तो ये जो तहरी है वो नीचे से चिपक भी सकती है। तो अब हम क्या करेंगे कि एक चम्मच भर के यहाँ पर आप कोई भी रेडीमेड मसाला यहाँ पर डाल सकते हैं या फिर अगर आपका होममेड मसाला हो तो उसे भी डाल सकते हैं। तो थोड़ी सी हल्दी पाउडर भी यहाँ पर मैंने डाल दी है और मैंने जो मसाला यहाँ पर डाला है वो पाव भाजी का मसाला यहाँ पर यूज़ करा है, उससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इस तहरी का। अब इसे ढक देंगे और वापस से पकने देंगे, यानी कि दाल और चावल अच्छे से यहाँ पर जब तक कुक नहीं हो जाते तब तक इसे हमें चलाते रहना और इस तरह से पकाते रहना है। तो यहाँ पर जो हमारी खिचड़ी है वो तो पक चुकी है, लेकिन इसका जो पानी है वो पूरी तरह से सूख चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम डालेंगे गर्म पानी। तो यहाँ पर मैंने काफ़ी ज़्यादा मात्रा में गर्म पानी डाल दिया है क्योंकि ये बहुत ही जल्दी ठंडी होने के बाद सूखने लगती है और इसे हमें एकदम गीला ही बनाना है। तो अब इसके स्वाद को और बढ़ाने के लिए इसके अंदर हम डालेंगे कसूरी मेथी, अगर हो तो ज़रूर से डालिएगा। और ये घर का भुना हुआ गरम मसाला पाउडर है, इसे भी डाल देंगे एक छोटी चम्मच के आसपास। देखिए मसाले जो है वो आप अपने पसंद से कम ज़्यादा करके डाल सकते हैं। वैसे तो ये जो तहरी है इसमें बहुत ही कम मसाले वगैरह पड़ते हैं और अगर आप अपने स्वाद अनुसार थोड़ा सा ज़्यादा डालना चाहते हैं तो आप यहाँ पर कम ज़्यादा करके डाल सकते हैं। अब दो से तीन यहाँ पर मैंने मीडियम साइज़ में कटे हुए टमाटर लिए हैं और फ्रेश धनिया ले लिया है, इसे भी डाल देंगे। टमाटर को इस खिचड़ी को आधा पक जाने के बाद ही डालिएगा, इससे टमाटर बहुत ही ज़्यादा गलेंगे नहीं। अब इसे ढक करके पाँच से छः मिनट के लिए और धीमी आंच पे हम छोड़ देंगे और अच्छे से इसे घुल मिल जाने देंगे पानी के साथ में और टमाटर को भी यहाँ पर पक जाने देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये अभी काफ़ी गीला लग रहा है और थोड़ा सा ये अलग-अलग भी दिख रहा है। तब हमें क्या करना है कि इसे कलछुल की मदद से इस तरह से घोटना है। थोड़ा सा हम इसे कलछुल से दबाते हुए चावल को इस तरह से मिक्स कर लेंगे। तो कभी-कभी क्या होता है ना कि हम बहुत ज़्यादा हैवी खा लेते हैं और हमें फिर हल्का-फुल्का और टेस्टी सा खाने का मन होता है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर बनाइएगा। इस तरीके से बनाएंगे तो ये काफ़ी ज़्यादा हेल्दी तहरी आप घर पे बना करके तैयार कर सकते हैं और खाने में तो इसका स्वाद आप पूछिए ही मत, बहुत ही ज़्यादा गजब का टेस्ट आता है दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि अगर आपको मेरी रेसिपी थोड़ी भी पसंद आ रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। अब दो बड़े चम्मच हम यहाँ पर देसी घी ले लेंगे और इसमें तड़का लगाने के लिए थोड़ा सा ज़ीरा, हींग और लाल मिर्च डाल दिया है। और जैसे ही ये जीरा जो है चटक जाएगा इसके अंदर हम ऊपर से इसे डाल देंगे घी वाले अपने तड़के को और ऊपर से थोड़ी सी ताज़ी हरी धनिया भी डाल देंगे और इसे तुरंत ही मिक्स करके ढक देंगे, जिससे जो घी का फ्लेवर है वो पूरे ही खिचड़ी में अच्छे से मिक्स हो जाए।
तो इसे हम दो मिनट के लिए ऐसे ही ढक करके छोड़ देंगे और उसके बाद आप देख सकते हैं कितना बढ़िया इसका कलर आया है दोस्तों। और खाने में तो बहुत ही ज़्यादा गजब का लगता है। और इसे आप एक बार खाएंगे ना तो विश्वास मानिए आप इसे खाते ही रह जाएंगे। एकदम भंडारे वाली खिचड़ी का स्वाद आता है इसके अंदर और बहुत ही टेस्टी बनता है दोस्तों। तो आप इस तरह से एक बार ज़रूर बनाइएगा और कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके भी ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी ये रेसिपी यानी कि ये तहरी कैसी लगी। आप इसे बना करके छोटे बच्चों को भी खिला सकते हैं क्योंकि एकदम पौष्टिकता से भरपूर ये तहरी बनती है दोस्तों, क्योंकि इसमें हमने moong dal और बहुत सारी वेजिटेबल वगैरह डाली हुई है और जो कि ये खाने में भी बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है, तो बच्चे भी इसे बहुत ही चाव से खाते हैं। तो लीजिए तैयार है हमारी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी moong dal ki Khichdi, जो कि बहुत ही ज़्यादा शानदार लगती है। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, thank you for watching.